आप देख रहे हैं JAI BHARAT TV.
नमस्कार, मेरा नाम है नितिन गुप्ता, आप देख रहे हैं JAI BHARAT TV और कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष हुकुम सिंह जी आज हमारे साथ हैं, क्योंकि उत्तराखंड में चुनावी मौसम है, चुनावी चर्चा करेंगे हुकुम सिंह जी से। हुकुम सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका JAI BHARAT TV में।
धन्यवाद आपका, और आपके इस चैनल को मैं बहुत बहुत मुबारक देता हूँ। आप यहाँ काफ़ी क्षेत्र में आ, इधर का आवाज़ उठा रहे हैं इस क्षेत्र की समस्याओं की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, चुनाव नज़दीक आ गया है, एक और तैयारी बीजेपी भी कर रही है, तैयारी कांग्रेस भी कर रही है, तैयारी आम आदमी भी पार्टी कर रही है, पर कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है कि तैयारियों से अलग तैयारी एक गुटों की कांग्रेस में गुटबाजी देखी जा रही है, जिससे चुनाव नज़दीक जैसे है उसे कहीं ना कहीं आप देखते हैं नुकसान नहीं होगा कांग्रेस पार्टी का।
बिल्कुल सही कहा आपने। कांग्रेस में थोड़ी सी यही समस्या एक आ रही है कि लोग अपने अपने आदमी जोड़ रहे हैं, कांग्रेस के लिए नहीं जोड़ रहे हैं। अगर ये एक साथ जुड़ जाएं तो कांग्रेस को हराने वाला कोई पैदा नहीं है।
सर, ऐसा देखने को पहले भी मिला और इस बार भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक माहौल बना हुआ है, लोग चाहते हैं कि एक बदलाव हो, पर कहीं ना कहीं पार्टियां एकजुट होकर लड़ रही हैं, वहीं कांग्रेस में टूट है। सर, आपका क्या मानना है इस गुटबाजी के पीछे क्या है और क-, ये क्या कांग्रेस को डैमेज करने का काम नहीं करेंगे?
बिल्कुल करेंगे। मेरा तो सबसे निवेदन है, सभी प्रत्याशी जो मतलब अभी टिकट मांग रहे हैं, जो विधायक बनना चाह रहे हैं, सबसे निवेदन ये है कि जब तक टिकट नहीं मिला तब तक वो ठीक है अपने लिए काम करें, लेकिन जब किसी एक कांग्रेस के पात्र को टिकट मिल जाए तो फिर वो उस आदमी के लिए काम करें, कांग्रेस के लिए काम करें, फिर वो अपने उसको हराने की बात ना करें, तो कांग्रेस को कोई हरा नहीं सकता है।
आप वरिष्ठ कांग्रेसी हैं, पुराने कांग्रेसी हैं, किसको मुख्यमंत्री चेहरा कांग्रेस पार्टी मानती है या आप क्या मानते हैं कि कौन होना चाहिए मुख्यमंत्री चेहरा? क्या वो, अ, चेहरा युवा हो या जो चलते आ रहे हैं पुराने लोग हैं उनमें से ही कोई चेहरा हो?
देखिए, हम तो चाहते हैं कि नया चेहरा हो, लेकिन अभी ऐसी स्थिति भी नहीं है। अभी तो हरीश रावत जी ही इसको चला सकते हैं। हाँ, उनको आगे के लिए किसी नए चेहरे को या युवक को तैयार करना चाहिए और अपना आप संरक्षक बनकर रहें, लेकिन किसी ऐसे पात्र को चुने जो सबको एक समान समझे। ये नहीं कि हरीश गुट का है, ये तिवारी जी ग्रुप का है, ये प्रीतम सिंह जी ग्रुप का है, ये किशोर उपाध्याय के ऊपर का है, ऐसा ना समझ के एक ऐसे आदमी को चुने कि जो सबको साथ लेके चले।
कहीं ना कहीं आपका ये कहना है कि जो लड़ाई 2022 की है, कांग्रेस को एकजुट होकर लड़नी चाहिए।
बिल्कुल एक हो लड़नी चाहिए। जब तक उनको टिकट नहीं मिले अपने ठीक प्रयास करें, उसके बाद एक हो जाएं, क्योंकि कि अगर सरकार आएगी तो सबको कुछ ना कुछ मिलेगा, अगर सरकार ही नहीं आएगी तो उनको कुछ नहीं मिलेगा। और आने वाले जैसे अभी और नए हैं, अभी काफ़ी लोग नए चेहरे आ रहे हैं, तो उनका आगे का भविष्य है। मान लिया अभी मसूरी विधानसभा से अ, अभी दो, दो जो हम प्रतिनिधि मानते हैं, गोदावरी थापली जी और श्री जोत सिंह गुनसोला जी, अभी दो जो सीनियर लीडर हैं और जो मतलब जिनका अभी नाम चल रहा है, ठीक है, उन दो में से कोई बने, लेकिन आगे जो नए चेहरे हैं उनको मौका मिलेगा ज़रूर, क्योंकि वो इस लायक हैं, इस लायक हैं। और सरकार को भी मतलब जो हमारी पार्टी है, कांग्रेस पार्टी, उनको अभी से ये तैयारी करनी चाहिए कि हमें किन लोगों को आगे तैयार करना है। वो तैयार नहीं करते हैं। कांग्रेस भवन में बैठ के काम नहीं चलेगा, थोड़ा क्षेत्र में भी आना चाहिए, क्षेत्र में भी जाना चाहिए और किसी अच्छे आदमी को चुनना चाहिए जिसको सब सर्वसमान माने।
बात करें मसूरी विधानसभा की, क्या लगता है 2022 में बदलाव होगा मसूरी विधानसभा से?
नहीं, बिल्कुल होगा, अगर ये एक हो जाए तो। अगर एक नहीं होंगे तो अपना सब नुकसान में रहेंगे, सब अपने घर बैठे रहेंगे। लेकिन यहाँ तो ये है कि मैं मतलब अगर वो नहीं बनेगा, मैं नहीं बनूंगा तो वो भी नहीं बनना चाहिए। यहाँ अगर ये इस तरह की सोच रखेंगे तो वो कभी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाएंगे।
तो इस सोच में बदलाव कौन लाएगा?
बदलाव तो ऊपर जो सीनियर लोग बैठे हैं उनको बैठाएं, इनको बताएं, समझाएं इनको कि भाई आप पार्टी के लिए काम कर रहे हैं या अपने लिए काम कर रहे हैं।
चुनाव तो सर पर है और ये लड़ाई अगर इसी तरह चलती रहे तो चुनाव तो हाथ से निकल जाएगा।
हाँ, अगर ये, ये स्थिति रही तो मैं नहीं समझता कि ये कोई जीत पाएगा इनमें से।
जैसे यहाँ गुटबाजी है तो क्या दिल्ली तक खबरें नहीं पहुँचती या खबरें रोक दी जाती हैं?
नहीं, खबरें पहुँचती हैं लेकिन वो उस पर इतना गौर नहीं करते।
आपने भी इस क्षेत्र की अपने प्रधा, प्रधानी करके बहुत सेवा करी। इन बीते पाँच सालों में क्या कमियां मानेंगे, क्या क्षेत्र को अभाव रहा, किन चीज़ों की कमी रही या क्या चीज़ें और इस क्षेत्र को मिलनी चाहिए?
देखिए, अब, अब जो पहले क्या होता था कि पहले बहुत जो ज़रूरी काम है वही काम होते थे। अब ये काम ज़रूरी नहीं होते हैं, अब वो काम होते हैं कि ये हमारा वोटर है, इसका काम करना है।
कहीं ना कहीं राजनीति हावी है।
राजनीति हावी है, अपने उन्होंने तो उसको सम्मान देना है, कहीं शॉल बांटने हैं, कहीं कुछ करना है, ये है, इसलिए वो अभी कामयाब है। उनको मतलब अभी इस चीज़ का पता नहीं है कि क्या हो रहा है, कि पैसा कहाँ से आ रहा है। अब इतना टैक्स आपने ले लिया है, आपने टैक्स इतना ले लिया है कि पब्लिक को नंगा कर दिया और उससे आप कोई काम कर रहे हैं और कह रहे जी हमने किया। आपने गैस का सिलेंडर दिया, आपने हमारे से दो महीने में उसके पैसे ले लिए क्योंकि सिलेंडर के रेट आपने बढ़ा दिए और आपने नाम कमा लिया जी हमने उनको सिलेंडर फ्री दिया। आपने नौ सौ का सिलेंडर फ्री में दिया, ठीक है, लेकिन हमसे लेके दिया ना, आपने हमसे जो पब्लिक से लेके दिया है। आप सड़कें बना रहे हैं, सड़कें बना दीजिए, ठीक है, आपने बनाई, अच्छी बात है, लेकिन पैसा तो दो सौ तीन सौ रुपये टोल टैक्स हर दस पंद्रह बीस किलोमीटर जाइए आप टैक्स दीजिए, तो पैसा तो हमारा लग रहा है ना। पब्लिक को नंगा कर दिया और सरकार वाह वाह लूटती है। ठीक है, आपने काम किया जो, लेकिन अगर आप कहते हैं कि हाँ सत्तर साल में कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, ऐसा नहीं है। पहले क्या था हमें पता, हमने देखा है वो ज़माना, एक रुपये के नोट की क्या वैल्यू होती थी, एक रुपया नहीं होता था, नाड़े में छुपा कर रखते थे।
कि गिर जाएगा तो खो जाएगा, बहुत बड़ी बात है। और आज पैसे सौ का नोट गिर जाए तो लोग उठाते नहीं हैं। तो ये एकदम हो गया क्या? आप दस बीस साल में पैसा कमाएंगे तो आप ज़मीन खरीदेंगे, कहीं घर बनाएंगे, एकदम तो नहीं कि आप पहले ही घर बना लेंगे। आप, आप कह रहे कि पहले ये नहीं हुआ, सब कुछ हुआ है, सारा हिंदुस्तान में इतने काम हुए हैं जिसका कोई हिसाब नहीं है।
लगातार कई विधानसभाओं से बाहरी आ-, आप ही की पार्टी के लोग, आप ही की पार्टी के लोगों का विरोध करते हैं। बाहरी, बाहरी की डेफिनेशन मैं समझना चाहता हूँ, बाहरी की डेफिनेशन क्या है?
देखिए, बाहर की डिफरेंस तो जो, जो आदमी दिल्ली रह रहा है और यहाँ के टेम्परेरी के किराए पर रह रहा है वो तो चलो हम बाहर का मानते हैं। जिसका यहाँ घर बन चुका है, जो यहाँ रह रहा है और जो लगातार सेवा कर रहा है, मान लिया मैं, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, आर्येंद्र शर्मा जी हैं सहसपुर ब्लॉक से, मैंने मतलब मैं उनका बहुत सम्मान करता हूँ, वो इत-, इतने मैं समर्पित हैं लोगों की सेवा के लिए, उनको ज्ञान भी है और मतलब अनुभव बहुत ज़्यादा है, हम नेता हैं और मतलब कि काम अभी भी बिना स्वार्थ के काम कर रहे हैं और आप उनको कहीं भी जाइए उनको नॉलेज है।
विजनरी नेता है,
तो ऐसे आदमी बन जाएं तो आप ये कि म, आपका क्षेत्र का विकास तो होगा, अपना विकास तो करना नहीं उनको, आपके क्षेत्र का विकास तो करेंगे। तो आप उसके लिए भी जी भारी है, ये ऐसे तो सारे भारी हैं, कोई ना कोई कहीं से तो आया ही है। तो अगर आप ये सोचते रहेंगे तो ऐसे तो काम नहीं चलेगा। लेकिन जो काबिल आदमी है उसको बनाइए। अगर आपका काम में वो बात नहीं मान रहे तब तो बात ठीक है, जब वो आपकी बात मानते हैं, आपका सम्मान करते हैं, वो क्षेत्र के लिए काम कर रहे हैं, तो ऐसे आदमी को आना चाहिए,
मतलब कहीं ना कहीं आप मानते हैं अगर कोई प्रबल दावेदार है और सीट जिताने लायक है तो उसका विरोध ना हो।
उसका विरोध नहीं होना चाहिए। जो सीट जिताने लायक है और वो समर्पित है, वो सेवा की भावना उसके अंदर है, तो उस आदमी को आना चाहिए, उस आदमी को आना चाहिए।
एक आखिरी सवाल है मेरा, उत्तराखंड को बने 20 साल हो गए, इन 20 सालों में आप अनुभवी हैं, वरिष्ठ हैं, किसको सबसे अच्छा मुख्यमंत्री इन 20 सालों में आप मानते हैं?
नहीं, बीस साल तो तिवारी जी का तो कोई मुकाबला ही नहीं है। एन डी तिवारी जी जैसे यहाँ मुख्यमंत्री मतलब हमको मिले और जितना काम और जितना उन्होंने अपने प्रोजेक्ट बनाए, तो उनका तो कोई मुकाबला ही नहीं है।
अ, अगर आज वर्तमान की बात करें, वर्तमान में किसकी च-, आप एन डी तिवारी जी को मानते हैं सबसे अच्छा मुख्यमंत्री, तो क्या कोई ऐसा नेता जिसका आप नाम लेंगे जिनमें आप एन डी तिवारी जी की छवि देखते हो?
नहीं, छवि तो देखिए, म-, तिवारी जी की बात तो कोई नहीं ले सकता। तिवारी जी के पास अब बीस आदमी अगर अभी आदमी आ जाए तो वो सबको खुश करके भेज देंगे। तो उन-, उनके अंदर अपनी कलाकारी थी और उनको कोई आदमी बेवकूफ़ नहीं बना सकता, क्योंकि उनको इतना अनुभव था। आई ए एस हो, I P S हो या कोई उनके जितने भी उनके अंदर काम कर रहे हैं अधिकारी, वो पहले उसके बारे में सोचते थे तब उनको ऑर्डर देते थे कि आपने ऐसा काम करना है। अब ब-, लोग ऐसे हैं कि उनको अनुभव तो है नहीं, ऑर्डर दे दिया और वो रूल में नहीं आता है, तो कैसे करेंगे। अभी देखिए, हम, हम तो मैं नाइनटीन एटी एट में जब प्रधान बना था तो उसमें के माहौल में और अब के माहौल में बहुत फ़र्क है। पहले लोग प्रधानों पर निर्भर होते थे, हर काम जो प्रधान जी करते थे वही होता था, डेवलपमेंट नहीं थे। उसके बाद जो आज का है, उसके बाद देखिए हम लोग उत्तराखंड आंदोलन चला तो हमको साढ़े आठ साल का टाइम मिला और हमारी बहुत बड़ी बड़ी पंचायतें थी, जैसे हमारी हमारी बहुत बड़ी पंचायत थी, अब उसकी भी दो हो गई हैं। और उसके बाद जो है अब आपका जो माहौल है, अब तो प्रधान को लोग वैसे डरा देते हैं तो वो कहते हैं मेरी तो मुख्यमंत्री से जान पहचान है, मेरी तो एसपी से जान पहचान है, मेरी तो आईजी से जान जान पहचान है, फॉरेस्ट वाले से है, पटवारी से है, तहसीलदार से है, प्रधान की कोई बात
मतलब जो एक मान सम्मान पहले हुआ करता था वो मान सम्मान
वो नहीं है, वो होना चाहिए। मतलब प्रधानों को भी अपनी गरिमा रखनी चाहिए और जो है सम्मान सम्मान प्रधान को मिलना चाहिए।
अ, मैं फिर उसी सवाल पे आता हूँ घूम के, वर्तमान में उत्तराखंड का कौन सा ऐसा नेता है जिसमें जिसको आप मानते हैं कि एनडी तिवारी जी की परछाई उस नेता में आपको दिखती है, ये व्यक्तिगत रूप से आप जो मानो?
उनकी परछाई किसी में नहीं दिखती है, लेकिन अभी जो यहाँ पर संभाल सकते हैं वो हरीश रावत जी ही संभाल सकते हैं, उनकी परछाई तो किसी में नहीं आ सकती।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती समय दिया और जैसा कि चुनाव पास है तो आपने हमारे चैनल के माध्यम से अपनी राय रखी, अपनी बात बोली कि कांग्रेस एकजुट हो जाए, लड़ ये गुटबाजी और लड़ने का समय नहीं है। बहुत
और हमारी हमारी मसान मसूरी विधानसभा में महिलाओं को महिलाएं को आगे नहीं लाया जा रहा है। महिलाएं मतलब कमेटियां बने, महिलाओं को आगे मतलब उनके ग्रुप बने, महिलाओं मतलब के लिए थोड़ा सा ग्रुप बने, अकेले चल रहे हैं, अकेले चलने से नहीं होगा। आप ग्रुप बनाइए, महिलाओं का ग्रुप बनाइए, कुछ करिए, उनका गठन कीजिए। तो हमारे मसूरी क्षेत्र से बहुत कम मतलब है कि ज़िले में या प्रदेश में हैं।
शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का।
धन्यवाद आपके चैनल का, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ वरिष्ठ कांग्रेसी जिन्होंने कहा, हमारे चैनल के माध्यम से अपनी बात रखी और उन्होंने कहा ये लड़ने का समय आपस में नहीं है, ये समय है कांग्रेस को वापस लाने का, कांग्रेस की वापसी का और एकजुट होने का। और उन्होंने हमारे चैनल के माध्यम से ये भी कहा अगर कोई कैंडिडेट कैपेबल है तो उसका विरोध ना हो, कांग्रेस एकजुट हो जाए और इस चुनाव में मजबूती से अपनी दावेदारी पेश करे। नितिन गुप्ता, JAI BHARAT TV, देहरादून।